Hello everyone, welcome to our YouTube channel Prashant Education Hub. मेरा नाम निधि है और आज हम human body से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज़ करने वाले हैं। स्पेशली ये फार्मेसी के बच्चों के लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो हमारा टॉपिक रहेगा आज एमसीक्यू human body से रिलेटेड, उसमें बेसिकली हम जो बॉडी फ्लूइड्स है और रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसके ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, chloride shift is essential for. तो क्लोराइड शिफ्ट को हम क्या बोलते हैं? हम बर्गर्स फिनोमेना भी बोलते हैं, ये आपने पढ़ा हुआ है। ठीक है, इसके अंदर क्या होता है कि जो बाइकार्बोनेट आयंस होते हैं वो आ, कुछ आयनिक चेंजेस करते हैं बिटवीन प्लाज्मा एंड एरिथ्रोसाइट। ठीक है, तो क्लोराइड शिफ्ट जो है, क्लोराइड शिफ्ट इस is essential for CO two transport. ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी ओ टू ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the rate of breathing is lowest when we are, मतलब जो ब्रीदिंग की जो रेट होती है वो कब सबसे कम होती है। अब देखिए इसमें ऑप्शन हमारे पास ईटिंग, प्लेइंग, स्लीपिंग, रनिंग। अब कुछ बच्चे इसका ज़रूर आंसर जो है लगाएंगे स्लीपिंग, ठीक है, बट एक्चुअली में ब्रीदिंग का जो सबसे लोएस्ट रेट होता है जब हम खाना खा रहे होते, ईट कर रहे होते कुछ। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, iron containing protein myoglobin is, iron containing protein myoglobin is present in spleen, lung, muscle, none of these. हमें इसमें बताना है कि कौन सा कौन सा मायोग्लोबिन है जिसके अंदर आयरन होता है। ठीक है, तो याद कीजिए कि मायोग्लोबिन किससे रिलेटेड है, ये मसल वाले चैप्टर में है, ये हमारे मसल से रिलेटेड है। तो आयरन जो है वो हमारे मसल्स के अंदर होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, amount of air exchanged in breathing can be measured with. जो भी एयर हम ब्रीद करते हैं उसको किस के थ्रू मेजर किया जाता है। ठीक है, तो देखिए ये हमारे पास थर्मामीटर तो बिल्कुल नहीं होगा, बैरोमीटर प्रेशर को यूज़ करने के लिए, प्रेशर को मेज़र करने के लिए यूज किया जाता है। फोटोमीटर की बात करें तो इसको किस लिए यूज किया जाता है? लाइट को, लाइट को मेज़र करने के लिए यूज़ किया जाता है। थर्मामीटर टेम्परेचर हो गया, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? स्पायरोमीटर। स्पायरोमीटर जो है ये मेजर करके बताता है कि कितना एयर जो है एक्सचेंज हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, carbon dioxide release is accelerated in lung by enzyme known as. आपको एंजाइम का नाम बताना है।
कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है किस एंजाइम की वजह से रिलीज होना स्टार्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या आंसर हो जाएगा हमारा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which animal has double trachea. कौन सा एनिमल ऐसा है जिसके पास डबल ट्रैकिया होता है, मतलब दो विंड पाइप होते हैं। Snake, whale, penguins, none of these, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा पेंगुइन। पेंगुइन जो होता है इसके पास डबल ट्रैकिया होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The organ of sound production in birds. Bird के अंदर जैसे कि ह्यूमंस में होता है जिससे साउंड निकलता है, तो साउंड जो होता है हमारे ह्यूमन के अंदर वॉइस बॉक्स किसको बोला जाता है, लैरिंग्स को बोला जाता है, है ना, जो वॉइस बॉक्स होता है। उसी तरीके से बर्ड्स के अंदर क्या होता है ये बताना है आपको। तो बर्ड्स में लैरिंग्स तो ह्यूमन का हो गया, फेरिंग्स भी ह्यूमन में होता है, वोकल सैक्स नहीं। यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सिरिंग्स। सिरिंग्स जो होते हैं ये बर्ड के अंदर पाए जाते हैं, ये बर्ड का साउंड बॉक्स है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Excess of CO two in human in the body fluid is known as. Excess of CO two in body fluid, अगर बॉडी के अंदर सीओ, बॉडी के फ्लूइड के अंदर यानी कि ब्लड के अंदर सी ओ टू का लेवल क्या हो जाए, बढ़ जाए, तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, हाइपरकैपीनिया। क्या बोलते हैं, हाइपरकैपीनिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, lack of oxygen in body fluid is known as. अभी हमने पढ़ा कि सी ओ टू का लेवल बढ़ जाए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अगर ओ टू का लेवल क्या हो जाए, कम हो जाए, तो उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, उस कंडीशन को बोलते हैं, उसको बोलते हैं एनोक्सीमिया। क्या बोलते हैं, एनोक्सीमिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The phenomena in which skin skin turning blue due to excessive amount of deoxygenated hemoglobin in the skin blood vessels is known as. मतलब वो फिनोमिना जिसके, जिसमें क्या हो जाए कि डीऑक्सीजनेटेड हीमोग्लोबिन का मतलब समझिए आप, डीऑक्सीजनेटेड हीमोग्लोबिन का मतलब क्या है कि हमारे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन की क्या है, कमी है, समझ में आ रहा है। तो उस कंडीशन में जो हमारी ब्लड वेसल्स या स्किन जो होती है वो ब्लू ब्लू टर्न हो जाती है, मतलब ब्लू कलर दिखने लगती है, तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं, उस कंडीशन को कहते हैं सिनोसिस। क्या कहते हैं उसको, सिनोसिस, ठीक है। Next question, defibrinated blood is, defibrinated blood जो होता है वो क्या होता है, सीरम होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्मॉलेस्ट आरबीसी फाउंड इन, मतलब आरबीसी पता है आपको रेड ब्लड सेल होता है, तो सबसे छोटा आरबीसी किसके अंदर होता है, मस्क डियर, फ्रॉग, रैट। तो यहाँ पर हम बोलेंगे मस्क डियर। मस्क डियर जो होता है ये वो ऑर्गेनिज्म है जिसके पास सबसे छोटा आरबीसी देखने को मिला है, ठीक है। Next question, the ion that is necessary for coagulation of blood, मतलब ब्लड को क्लॉट होने के लिए कौन सा आयन जो है वो नेसेसरी है, ठीक है। Sodium ion, calcium ion, iron ion या पोटेशियम आयन। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, सो कैल्शियम आयन, ठीक है। कैल्शियम आयन जो है ब्लड के कोगुलेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोर्स ऑफ फिब्रिनोजन। फिब्रिनोजन क्या है? सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए फिब्रिनोजन क्या है। क्लॉटिंग फैक्टर है जो हमारे आ, हमारा जो स्किन होता है, हमारे जो मसल्स होते हैं उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो जो फिब्रिनोजन का सोर्स है वो क्या है, हमारा लिम्फ है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो लिम्फ का जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट ही टॉपिक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, antibodies are synthesised in. Antibody जो है वो कहाँ बनता है? एंटीबॉडी पता है आपको, एंटीबॉडी जो होता है ये वो केमिकल होता है हमारी बॉडी के अंदर जो फॉरेन पार्टिकल से हमारी हमारे बॉडी की तरफ से लड़ता है, ठीक है। तो ये जो है हमारी बॉडी में कहाँ पर बनता है, ठीक है, ब्लड के अंदर, लिवर के अंदर, हार्ट के अंदर। तो ये बनता है लिम्फ ग्लैंड्स के अंदर। लिम्फ ग्लैंड के अंदर जो है बेसिकली हमारे एंटीबॉडीज बनते हैं। और अगर हम लिम्फेटिक सिस्टम की बात करें तो लिम्फेटिक सिस्टम क्या है, ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the instrument is use to measure the blood pressure. उस इंस्ट्रूमेंट का नाम बताना है जो ब्लड प्रेशर को मेज़र करने के लिए यूज़ किया जाता है। उसका आपको पता ही है, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, स्फिग्नोमैनोमीटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the largest lymphatic organ in the body. सबसे बड़ा लिम्फेटिक ऑर्गन बताना है बॉडी के अंदर। तो तो अगर लिम्फेटिक ऑर्गन की बात करें तो हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पर, स्प्लीन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, William Harvey is known for the discovery of. William Harvey scientist का नाम है, उनको किस किस चीज़ की डिस्कवरी के लिए जाना जाता है? उनको डिस्कवरी के लिए जाना जाता है ब्लड सर्कुलेशन। इन्होंने ब्लड सर्कुलेशन की डिस्कवरी की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the blood leaving the lung is riches in. अब देखिए वो ब्लड जो लंग लंग जो लंग को अब छोड़कर जा रहा है, ब्लड लीविंग द लंग, जो ब्लड लंग को छोड़कर जा रहा है तो वो किस, उसके अंदर सबसे ज़्यादा क्या होगा? आपको पता है कि लंग्स के अंदर से, लंग्स के थ्रू ही गैसियस एक्सचेंज होता है। तो अगर ब्लड जो है वो लंग्स से निकल रहा है, इसका मतलब उसमें क्या होगा, ओ टू ज़्यादा होगा, ठीक है। सी ओ टू ज़्यादा तब होता है जब ब्लड जो है लंग्स में जा रहा होता है। ये बात समझ आ रही है आपको? चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओ टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the renal portal system is found in. Renal portal system जो है किसके अंदर देखने को मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा frog. Renal portal system frog के अंदर देखने को मिला है और इसके अंदर पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, ए एन एफ जिसको बोलते हैं तो ए एन एफ जो होता है ये यहाँ पर मिसप्रिंट है, इसमें इसको एट्रियल बोलते हैं, यहाँ पर A T R I A L, ठीक है। एट्रियल न्यूरेटिक फैक्टर जो होता है वो रिलेटेड है हॉर्मोन्स ऑफ हार्ट, ठीक है। ये हार्ट के अंदर जो है ये एट्रियल न्यूरेटिक फैक्टर जो है वो हार्ट के अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है the electrodes of pacemaker are, the electrodes of pacemaker are inserted into. जो पेसमेकर होता है उसको कहाँ इंसर्ट किया जाता है, उसको इंसर्ट किया जाता है कंडक्टिंग सिस्टम में, ठीक है। ये एक साथ है, ये ऊपर आएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, heart is completely enclosed by membrane known as. Heart जिस मेम्ब्रेन से पूरी तरीके से उसकी मतलब हार्ट के ऊपर जो मेम्ब्रेन जो लेयर होती है, कवर्ड जिस लेयर, जिस लेयर से वो कवर्ड होती है उस लेयर को बोलते हैं पेरिकार्डियम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हार्ट ऑफ रेबिट, रेबिट का जो हार्ट है, ऑप्शन में चैम्बर्स दिए हुए, मतलब हमें बताना है कि जो हार्ट का जो, जो रेबिट का जो हार्ट है वो कितना चैम्बर्ड होता है, ठीक है। तो आपको पता है कि जो रेबिट है वो भी एक मैमल है, क्या है, एक मैमल है। तो मैमल का जो हार्ट होता है उसके पास कितने चैम्बर होते हैं, फोर चैम्बर। तो रेबिट भी जो उस, तो रेबिट के पास भी जो हार्ट होगा वो फोर चैम्बर्ड हार्ट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the difference between systolic and diastolic, systolic and diastolic pressure is called. तो इसका आंसर यहाँ पर मतलब जो सिस्टोलिक होता है और डायस्टोलिक होता है, इन दोनों के प्रेशर के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको बोलते हैं पल्स प्रेशर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, blood pressure is measured usually from. जो ब्लड प्रेशर हमें अभी देखा कि ब्लड प्रेशर के को मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसका नाम देखा। अब ब्लड प्रेशर जो होता है वो कहाँ से मेज़र किया जाता है, ठीक है। तो, तो ब्लड प्रेशर को यूज़ किया जाता, मेज़र किया जाता है ब्रैंकियल आर्टरी से, ठीक है, ब्रैंकियल आर्टरी। नेक्स्ट देखिए, the the first tape like sound heard at the time of measuring blood pressure represent. जो सबसे पहला टेप लाइक साउंड जो आता है टैप, जब मेजर करते हैं ब्लड प्रेशर तो जो आता है वो सिस्टोलिक प्रेशर का होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, double circulation is found in. Double circulation again, double circulation किसके अंदर होता है, मैमल्स के अंदर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, मैमल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the life of erythrocyte in mammalian blood is, ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। तो देखिए जो लाइफ साइकिल इरिथ्रोसाइट समझ आ रहा है आपको, आरबीसी जो होता है उसका साइंटिफिक नेम क्या है, इरिथ्रोसाइट होता है, ठीक है। तो आरबीसी का जो लाइफ स्पैन होता है वो कितना होता है, 120 डेज होता है। कितना होता है, 120 डेज, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching our video and keep like and share and subscribe our channel.